तो नेक्स्ट जो है फ्रूट प्लांट में हम आ गए सर यह किसी का प्लांट है यह जो हरा शेतूत होता है लंबा अच्छा वो है और बहुत मीठा स्वाद है और हम लोगों का फोकस यह भी था कि जो फ्रूट सब मार्केट में कम होते जा रहे हैं उनको भी लगाया जाए तो जिससे आगली पीडी भी जाने कि किस तरीके के फ्रूट हमारे हो रहे हैं इसके पीछे आप देख रहे हैं तो यह अम्रूद है अच्छा इसमें फ्लावरिंग हो रही है अभी काफी कॉन्टेटिम है फ्लावर्स में और आप यह देखे यह तब है कि हम कोई खाद नहीं है सरफ यहाई का घर का वेस्ट जो है वो कॉम्पोस्ट होता है इसके अलावा कोई किसी बहार का कोई खाद नहीं डलता है बहुत बढ़ी आपास है उसी के बेस्ट पैस्टिसाइड उसी के बेस्ट न्यूट्रियंट वगरा बना के देते हैं और कुछ नहीं तो यह बहुत हमदु पांट साल से अम लोग ढाल को सोके लिए लाकि नहीं है तो पूजा से जतना घर में जरुद पड़ती है उससे ज्यादा कॉटन हो जाता है तो यह बताहिए बहुत से लोग आभी बहुत से नहीं समझ पाएंगे कि यह का चीज है कॉटन जिसे हम कहते हैं तो उसको हिंदी में कपास का जाता है तो अब उसमें नए वेराइटी भी आने लगें नर्मा और्मा यह कपास है तो रूई जो होती है रजाई में बरी जाती है बिल्कुल वही है जिसकी बत्ती बना के आप पूजन में काम लेते हैं उसी का बहुत से लोगों ने जो है देखा नहीं होगा आप लोग जो है सर के गार्डन में सर की साहिता से जो है यह देख पा रहे हैं आप लोग और नेक्स्ट जो है यह ट्री ओर है यह जैस्ट इसके पास में ही यह किसी का है सर यह सीता फल है अच्छा और बहुत मीठा फूट ल अगर आप फ्रूट को तोड़ देंगे तो पेड मजबूत होने में मदद मिलेगी बहुत बड़िया बात है सर बहुत इंट्रेस्टिंग जानकारी एक यह वाला है अंजीर है यह तो यह अपने हाथ जो गोल गोल ऐसे मिलते हैं वो यह सेम चीज है नहीं यह अभी कच्छा है इसलिए आपको ऐसा लग रहा है फिर यह जब पकेगा तब उसको सुकाने के लिए उसको फ्लैक किया जाता है बाकरी फूक तो ऐसे ही आता है यह अंजीर का प्लांट है दोस्तों काफी इंट्रेस्टिंग बाइंट आइं से आगए अच्छा यह ड्रेगन फ्रूट है इस पे लगता है ड्रेगन फ्रूट है तो इसमें जो अंदर परपल वाइट उस ताइप का निकलता है अब यह वाइट है उदर अभी छोटे मैंने नहीं लगाएं वो अंदर से पिंक है तो की आते हैं एक अंदर से वाइट आता है एक पिंक आता है एक यलो आता है बहुत अच्छी बात है तो ड्रेगन फ्रूट हमने हमको देखने को मिला और नेक्स्ट आप जो है यह मेरे हैं हमने इनको कट करके रखावा है जिससे एक तो इनका फूर्ट उतारने में आसानी हो सभी दूसरा कि इनके उपर अगर हमें कोई स्प्रे वगरा करना है उसमें कोई तकलीफ नहीं हो बहुत बढ़ी आप तो आगए हम फलों के राजा के पौदे के पास में तो सर यह आम कितना पुराना है लगबग यह करीबन 6-7 साल पुराना आम है और पिछले 5 साल से फ्रूटिंग कर रहा है इसको आपको साइज को देखके नहीं लगे है कि यह इतना पुराना है पर हमने इसको कट करके रखावा है अच्छा हाइट नहीं बढ़ रहा है आप किसी भी प्रूट्री की हाइट नहीं है क्योंकि फिर फ्रूटिंग उसको नीचे हम लोग जिसका जैसे सीजन होता है उसको वैसे बढ़ाते हैं और काटते हैं तो काफी कॉंटिटी में इसमें आम आई हुए है थीक आता है और स्वाद भी बहुत ही बहतरीन है यह थोड़ा लेट मार्केट से आम खतम होने लगता है इसका पकने का समय शुरू होता है तो स्वाद भी बहुत अच्छा है उखली बिल्कुल पतली है है मेरे खिल से स्वाद में अच्छा होने के पीछे यह कारण है कि क्यमिकल नहीं है और यह कोई प्ल confidence परक्शन बैसे सब्सक्रा में करके आती है जो नैचरली भी थोड़ा छोटा रहता है और हमने इसको ट्रिम करके छोटा रखावा है बहुत बढ़िया तो घर के आम का स्वाद आप जो है ले पाते हैं खुद के गाइडन में मज़ा ही अलग असार इन सब चीजों का तो हर साल करीबन साथ आठ केजी आम तो छोटा होने के बाद भी इसमें उतर जाता है बहुत बढ़िया पात और देरे देरे जैसे प्लांट बढ़ेगा तो चाहर होगा थोड़े सी क्वांटिटी भी बढ़ेगी बहुत अब नेक्स जो है यह सर बेर का प्लांट है तो यह कोई अलग वेराइ चाहर बहुत क्रिस्प अन्हें कोई यह अपने जोशी होता है यह शोटा है और आप यह मां के चलिए आपल और बीच का कस्प पहिए अच्छा उनका मतलब एक तरीके से उनके जीन मिक्स का यह अैसा ही लगता है मेरे को और मीठा एक दम काफी में जूशी है का इतना आप चाहें तुब अभी फ्रूटिंग पे तो नहीं है यह आलो बुखा रहा है इस साल फ्लावरिंग तो हुई थी पर फ्रूट डवलप नहीं हुआ थोड़ा है थोड़ा है थोड़ा है कि साल दो साल में फ्रूट भी चालू कर देगा और यह सेहतूत का है कि यह कौने में इसमें पर यह फ्रूट तोड़े अलग टाइप के लगे हैं यह क्या चीज है यह सेहतूत नहीं है यह फालसा है अच्छा इसके आप मालेजिए राजस्तान का फॉर्गोटन फ्रूट है और बहुती स्वादिश्ट खट अड़ फ्लेवर आता है अच्छा और जब बड़ा हो जाता है अगर डाक हो जाता है तो मीठा भी हो जाता है अच्छा मैं सुझा तो यह फालसा का आप बता रहे थे तो इसमें यह बेरी जैसे लगे है बिल्कुल यही फालसा है अच्छा तो अब यह मतलब मैंने देखा है कि MP रास्तान इस एरिया में शायदे अवलेबल रहता है और इंडिया को वाला फ्रूट नहीं है यह नहीं अपने नॉर्दन इंडिया में गर्मी के एरिये का है पर मेरे ख्याल से सर्दी में भी हो जाएगा नीचे साउथ में भी ह जाना चाहिए और बहुत ही स्वाधिष्ट है और लोग जतना कहते हैं बताते हैं कि आपको फ्रूट ट्रीज के साथ यह करना है वह करना है आप देख रहे हैं हमने काफी तरीके के फ्रूट ट्रीज और काफी लगा रखे हैं पर हम लोग तो कोई ऐसा विशेश का किसी के लिए कुछ करते नहीं है अगर कोई पौदा मर भी रहा हो तो हम उसको बचाने की कोशिश नहीं करते हैं इसका मतलब वह पौदा कमजोर है सही है बाद तो जो हेल्दी है सर्वाइवल आफ फिटेस्ट पे विश्वास करते हैं और उन ही पौदों को मिंटेन करते हैं तो न वेस्टिंग होई थी तो अब यह चिडिया के लिए छोड़ दी है जो अब किलैरी खाएं हम्ने जितना उतारना था उतार लिया अब जो आगे पके गा भी वह चिडिया का है तो यह ब्लैक वाले ग्रेप यह थाए याच्वल में मुनक्य की वाईटी है अच्या Nouset Now और बहुत मीठा हो जाता है और एक गुच्छा जो इसका आता है उसमें कितना वजन अपने यहां के अन्वाइर्मेंट में तो वजन नहीं किया पर पाव भर तो होई जाता है जाता है थोड़ा है अंतर रहता है हम लोग को ऐसा फ्रूट बढ़ाने के लिए या कोई ऐसा इस आप काफी अच्छा हर्वेस्ट हुआ बहुत बढ़ी अबाद बढ़ी अबाद और यह के लेके लगा रहे हैं यह फ्रूटिंग बनाना है अच्छा लास्ट व लास्ट यह फ्रूट भी आया था अच्छा अच्छा हमने इसकी जगे चेंज करी तो मेरे ख्याल से यह थोड बनाने वाले हैं फ्रूट प्लांस के बाद में अब हमें सारे बगीचे को मिंटेन कैसे करते हैं उसका पोशन कैसे करते हैं अच्छा उसके लिए हम खाद कैसे बनाते हैं वह मैं आपको दिखाना चाहूंगा और आपने देखा भी होगा कि थोड़ा सा गार्डन शैबी है आपके से नीचे कुछ-कुछ है बर यह जानभूज के रखा गया है इसको साफ जानभूजके नहीं किया है अब मने तो हम जान बूजके गंदा करते हैं घंधातना Divine habitat plants को natural habitat बनाने के लिए और इसके खाद बनाने के लिए बहुत बड़िया बात तो हम देखते हैं आप आगे ला